15 जनवरी 2020 को हमने पैंसन और पीफ दोनों के विडोल के लिए अपलाई किया था और तकरीबन 10 दिन के बाद 10 जनवरी 2020 को पैसा हमारे अकाउंट में आ चुका है आप दे सकते हैं फर्म 10-C यहाँ पे हमने अपलाई किया था और निचे अगर आप देखेंगे तो फर्म 19 ये भी अपलाई किया था दोनों का फुल एडफ फाइनल के लिए पैसा हमने अपलाई किया था और हमारे अकाउंट में 23 जनवरी 2020 को पैसा आ चुका है आप दे सकते हैं यहाँ पे दो करें तो आप बिना किसी रिजेक्शन के बिना किसी फैलियर के अप्लाइग कर सके और आपका जो पैस है आपके अकाउट में आसके तो आपको अपने यूण आडी के अंदर लोग इन कर लेना है पास्वर्ड और यह कैप्टा फिलने के बाद और आपके सामने अपना डैस्बोर्ड आ जाएगा और आपको उपर जाना है ओनलाइन सर्विस के अंदर यहाँ पे सिर्फ से पहले उप्शन को सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आपको अपने बैंक अकाउट के लाज्ट के चार्ट डिचिट है उनको फिल कर देना है उसके बाद बैरिफाई पे कलिक करना है उसके बाद यह विंडो आएगी आपको ओके पे कलिक कर देना है और नीचे प्रोसिट टू कलेम पे कलिक कर देना है उसके बाद फाइनल पे उपन हो जाता आपके सामने और सबसे पहले आपको इंशोर करना है कि आपकी जो डेट अब ज्वैनिंग और डेट अब एगजिट है वो मैंसेन होनी चाहिए आपे आप चेक कर सकते हैं आपके सबसे पहले उसके बाद I want to apply for पे कलिक कर देना है इसके सामने जो square box बना हुआ है इसके अंदर से हमें पारा सेलेक्ट करना है इसके अंदर से मैं only पैंशन विडोल form 10C को सेलेक्ट करने वाला हूँ क्योंकि मैं PF विडोल 19 form पहले भर चुका हूँ आप भी इस बात का ध्यार रखें कि जब भी आप PF विडोल करें तो आपको form 19 को पहले fill कर देना है उसके next आप पैंशन के लिए apply करें तो rejection नहीं होगा और आपका पैस आपके account में बिना किसी rejection के आ जाएगा नीचे आपको अपना address फिल कर देना है और नीचे आपको यहाँ पर दिखेगा कि आपको अपना passbook या checkbook जिसके उपर आपका नाम हो उसका photo लेना है उसको यहाँ पे upload कर देना है और इसका size हमें 100 kb से 500 kb की बीच में रखना है उसको कैसे करना होता है उसका link मैं आपको video analysis में दे दूँगा वहाँ से आप अपने photo को कर सकते हैं जो भी photo आप upload करें उसको चेक जिरू कर लेना है उसके बाद नीचे square box पर click कर देना है और proceed to OTP पर click कर देना है इसके बाद आपके mobile पर एक OTP आईगा उसको यहाँ फिल कर देना है और नीचे validate OTP पर click कर देना है बस इतना ही process है आपका जो application है आपका जो claim है वो submit हो चुका है और नीचे आपको दिखेगी कि आप यहाँ पे अपनी PDF को download को सकते हैं नीचे click here पे click करने के बाद और आपको अपना claim status चेक भी कर लेना है यहाँ पर आपको दिखाई देगा कि 14 जनुवरी को मैंने PDF के लिए प्लाई किया था और 15 जनुवरी को मैंने PDF के लिए प्लाई किया था जो आपको वीडियो के starting में दिखा चुका हूँ कि दोनों shuttle हो चुके हैं और तकरीबन 10 दिन में क्लिक करना है वहाँ पर एक पले रिस्टे पीफ के नाम से उसमें जा करके देखना है एक आपको थमनेल मिलेगा एक फोटो दिखाई देगेगी पीफ निकालना दो मिनिट के अंदर आपको उस वीडियो को देख लेना सेम प्रोसेस है आपको सिर्फ फॉर्म 19 वोग सेल